Welcome to my channel. आज की वीडियो में हम class eighth chapter force and pressure के कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए आप भी मेरे साथ सॉल्व कीजिए। The pressure which is exerted by air around us. अब यहाँ देखो किस चीज़ की बात करिए, प्रेशर की। किस चीज़ की यहाँ बात करिए, यहाँ बात करिए प्रेशर की। Pressure which is exerted by air, pressure यहाँ फर्स्ट ऑप्शन देखिए Force, पर यहाँ बात तो प्रेशर की की है, this is wrong. Atmospheric pressure, चलो एक बार इसे रखते हैं। उसके बाद मस्कुलर Force, बात यहाँ प्रेशर की करिए, this is also wrong. Friction, what is friction? Friction क्या होता है, जैसे मान लो एक यहाँ राम है, राम है वो इस तरफ Force लगा रहा है, मान लो टेन न्यूटन की लगा रहा है, तो फ्रिक्शन होगी इस साइड लगेगी। फ्रिक्शन is a Force जो कि अपोजिट साइड में लगती है, तो ये भी एक टाइप की Force ही हुई, that why it is also wrong. So second option atmospheric pressure is correct. Now next question, question number two, force acting on per unit area, मतलब जो Force एक्ट करती है एरिया के हिसाब से। जैसे हम प्रेशर, प्रेशर का देखते हैं फॉर्मूला Force बाय एरिया होता है, है ना। जो Force करती है by area is known as pressure. Next question, a dash exerted by an object on another is force. Force क्या होती है, Force की एक्सप्लेनेशन हमने क्या पढ़ी है, किसी चीज़ को पुल या पुश करने को हम Force कहते हैं। तो first option is correct. Next, the force exerted by the earth to pull the object towards its is called, itself is called. मतलब वो कह रहे हैं कि जैसे कि अर्थ जो Force अप्लाई करती है ऑब्जेक्ट्स को खींचने के लिए is known as the gravitational force. Muscular force is also called dash force. अच्छा, एक तो होती है कॉन्टैक्ट Force, एक होती है नॉन कॉन्टैक्ट Force. कॉन्टैक्ट होती है जिसे हम टच करके Force लगाते हैं, जैसे मान लो ये राम है और यहाँ एक एलमीरा है, उसे वो टच करके इधर लगा, इधर करेगा Force लगा के। एक होती है जैसे मान लो मेरे पास एक यहाँ आयरन का पीस है और मेरे पास यहाँ एक मैग्नेट है, तो मैंने, अ, बिना टच करे उसे दूसरी तरफ खींच लिया, Force अप्लाई करी। तो मसल Force, मसल Force में क्या होता है, जंपिंग, किकिंग, पुलिंग, पुशिंग, ठीक है। तो मस्कुलर Force हम कॉन्टैक्ट करके करते हैं, तो B option is correct. Next question number six, the force exerted by a charge body on another charge body is. जब हम जैसे कोई चार्ज बॉडी होती है, जैसे मान लो कि एक, एक हमारे पास बैलून है, बैलून है, है ना, ये देखो ये बैलून है हमारे पास और ये हमारे बाल हैं, हम ऐसे करते होंगे, ये हमारे हेयर्स है, हेयर्स, और ये हमारे पास बैलून है, ठीक है। तो अब हम अपने हेयर पे करेंगे, हेयर पे इसे रब करेंगे, इन दोनों को are you B रब करेंगे, है ना। रब करेंगे तो क्या होगा, इन दोनों में कोई ना कोई चार्ज स्टोर हो जाएगा, कोई ना कोई चार्ज स्टोर हो जाएगा, ठीक है। जब चार्ज स्टोर हो जाएगा एक दूसरे पर तो क्या होगा, ये एक दूसरे से अट्रैक्ट करेंगे, ये, ये स्टिक हो जाएगा दीवार पे। क्यों? क्योंकि एक चीज़ में नेगेटिव है, एक चीज़ में पॉजिटिव है। अगर आप चाहें ये Force वाला चैप्टर तो मैं आपको ये भी समझा सकती हूँ, और ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक Force है, ये इलेक्ट्रॉन्स का इधर उधर होना, ये भी मैं आपको समझा सकती हूँ। क्लास इलेवेंथ में चैप्टर भी है, फर्स्ट चैप्टर क्लास इलेवेंथ का, ठीक है। तो मतलब कि आप ऐसे अपना रब करोगे तो वो कुछ चार्जेस स्टोर हो जाते हैं, ठीक है, नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। जो चार्ज से होती है, चार्ज बॉडी से कुछ चार्जेस स्टोर हो जाते हैं दोनों चीज़ों में, बाल में भी और बैलून में भी, ठीक है। तो वो चार्जेस से जो होती है by a charge body to another charge body, उसे हम कहते हैं electrostatic force. Okay, number seventh, force changes the, जो Force है वो क्या चेंज कर देती है। First is motion of body. Motion यानी कि कोई अगर ऑब्जेक्ट, मान लो यहाँ एक कार है, ये ऐसे एक कार है, ये चल रही है, है ना, और हमने यहाँ से एक बहुत स्ट्रॉन्ग आदमी आया, उसने इससे इस पे Force लगाई, इसे हाथ रख के रोक दिया, तो मोशन तो वो चेंज कर ही देती है। स्पीड, अच्छा मान लो कार बहुत बड़ी है हमारे पास, जो हमारी कार है वो बहुत बड़ी है, तो उसने थो उसे उस पर Force लगाई तो उसे वो थोड़ी सी धीरे होगी पहले से। शेप, अब देखो हमारे पास एक टमाटो है, ये देखो ऐसे ऐसे टमाटो है हमारे पास, हमने उस पर ऐसे अपना हाथ मारा तो वो इतना सा पिचक गया, ठीक है, तो वो शेप भी चेंज करता है। तो answer is all of this, सब कुछ होता है। Question number eight, the force exerted by our muscle is called, जो Force हमारी मसल, मसल से होती है उसे क्या कहते हैं, मस्कुलर Force। जो हम मसल से Force लगाते हैं उसे हम कहते हैं muscular force। Okay, one kilogram weight is equal to, वो कह रहे हैं वन किलोग्राम जो वेट है, वन किलोग्राम कितने न्यूटन Force लगाता है। अच्छा इसका मतलब क्या है, अगर एक टेबल है हमारे पास, टेबल है हमारे पास, उस पर हमने वन किलो की कोई चीज़ रखी, मतलब वन किलो की कोई हमने यहाँ, अ, कुछ भी रखा, ये, ये एक ऑब्जेक्ट है वन किलो का रखा, तो उस, अ, टेबल पे कितना, कितना न्यूटन का Force अप्लाई होगा। आंसर is 9.8 Newton, क्योंकि वन किलो में 9.8 न्यूटन होता है, ठीक है। मतलब अगर आप, अगर आपके पास टेबल है, उस पर आपने एक चीज़ रखी, आपके पास टेबल है ये बड़ा सारा, उस पर आपने एक चीज़ रखी है, तो उस पर आप ऐसे ऐसे करोगे, मतलब उस पर आप चीज़ रखोगे तो एक किलो की चीज़ रखोगे तो उस पर कितना वेट होगा, 9.8 न्यूटन। और spring balance is use for measuring, जो स्प्रिंग बैलेंस होता है उससे हम क्या मेजर करते हैं, answer is weight. Okay, so bye bye.
Thank you for watching.